Hello everyone, I hope you are living very well and आप अपनी पढ़ाई का, फैमिली का ध्यान काफ़ी अच्छे तरीके से रख रहे होंगे और अपनी लाइफ को शानदार तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। और फ्रेंड्स, हमने कल पढ़ा था वेदों के बारे में एंड आज हम आज हम स्टार्टिंग करेंगे ग्रंथों के बारे में। यानी आज हम ग्रंथों के बारे में पढ़ेंगे और बड़ा ही इंटरेस्टिंग लेक्चर होने वाला है। आज हम ग्रंथों के बारे में जानेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हम देख लेते हैं एक बारी कि हमने कल क्या पढ़ा था। हमने ऋग्वेद पढ़ा था, सामवेद पढ़ा था, यजुर्वेद, अथर्ववेद, ठीक है, इनको अच्छे तरीके से पढ़ा था। एंड नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आज जो ग्रंथ होंगे हमारे, क्या होंगे, ग्रंथ, ठीक है, ग्रंथ, ग्रंथ देखेंगे आज हम लोग। यानी जो हमारा, हमने कल वैदिक पढ़ा, वो जो कल हमने वेद के बारे में पढ़ा था, तो अब देख लेते हैं उसके कुछ ब्राह्मण टेक्स्ट भी होते हैं, उसके कुछ उपवेद भी होते हैं, तो वो देख लेते हैं सबसे पहले तो। तो चलिए लिख लेते हैं। सबसे पहले तो हम अपने वेद के बारे में लिख लेते हैं, यानी हमने कौन सा पढ़ा था, ऋग्वेद, ऋग्वेद देखा था। नेक्स्ट कौन सा था, सामवेद, नेक्स्ट यजुर्वेद और अथर्ववेद, ठीक है, ये देखे थे हमने। आज हम बात करेंगे यहाँ से कि इनके ब्राह्मण टेक्स्ट कौन से हैं और इनके उपवेद कौन से हैं। तो सबसे अगर पहले मैं ब्राह्मण टेक्स्ट की बात करूँ, ब्राह्मण टेक्स्ट यानी ब्राह्मण ग्रंथ की अगर बात करूँ तो कौन से होंगे, ऐत्रेय, ऐत्रेय या फिर कौशिक की, कौशित, कौशिक की, ओके, इस तरीके से लिखेंगे। सामवेद की अगर मैं बात करूं, इसका क्या होगा, उसका क्या हुआ, ऐत्रेय, कौशिक की, इसका होगा षड्विश, षड्विश, और एक और होगा इसका जिसको पंचविश भी बोलेंगे, पंचविश, ये आप याद रखेंगे, षड्विश, पंचविश। इसका यजुर्वेद का ब्राह्मण ग्रंथ कौन सा होगा, वो होगा शतपथ, और ये एंशिएंट है, यानी बहुत पुराना है ये ग्रंथ, ठीक है, एंशिएंट यानी सबसे पुराना ग्रंथ है ये, एंशिएंट, पुराना, एंशिएंट ओल्डेस्ट, ओके। इसका क्या होगा, इसका होगा गोपथ, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन में पूछे जाते हैं, ऐसे कोई भी सिचुएशन, इसके आगे ये रख देगा, उसके आगे ये रख देगा और पूछ लेगा कि कौन सा ग्रंथ किसका है, एक सिचुएशन में लिख के दिखाओ, ठीक है, सीक्वेंस में लिख के दिखाओ, तो कैसे लिखेंगे उसको, याद रखना है। नेक्स्ट लिख लेते हैं उपवेद, उपवेद, तो ऋग्वेद का जो उपवेद होगा वो होगा पहला आयुर्वेद, आयुर्वेद, और इसका सामवेद का क्या होगा, गंधार, गंधार वेद। यजुर्वेद की अगर बात कर लेते हैं, यजुर्वेद का क्या होगा? यजुर्वेद का होगा धनु, धनु वेद। ओके, ये बहुत अच्छे तरीके से याद रखने, मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। और इसका क्या होगा? शिल्पी, शिल्पी, शिल्पी वेद। ओके, ये याद रखने हैं। बेसिकली अगर इनकी बात करूँ मैं तो इनमें रिचुअलिस्टिक है ये सब। क्या है? रिचुअलिस्टिक, यानी कर्म कांड के बारे में, रूल रेगुलेशन के बारे में इन सब में एक्सप्लेन किया गया है अच्छे तरीके से, ठीक है। यानी इनको और एक्सप्लेन करके बताया गया है, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं इसकी बात करूँ तो वो तो सब रिचुअलिस्टिक है, मैंने बता दिया आपको, इन पूरे एक रूल रेगुलेशन के साथ में बताया गया है। अगर मैं यहाँ इनकी बात करूँ, आयुर्वेद में आपको पता है मेडिसिन के बारे में बताएगा। गंधार अगर बात करूँ तो ये सिर्फ म्यूज़िक के बारे में बताएगा। धनु, अगर धनुवेद की बात करूँ तो ये martial art, martial, martial art यानी आर्चर वगैरह के बारे में बताएगा, ठीक है। और ये क्या, जैसे आर्किटेक्चर वगैरह के बारे में बताएगा, शिल्पी नाम से पता चल रहा है शिल्प, हाँ। और ये, ये भी धनु है, तो मतलब धनुष वगैरह चलाने वाला, तो यानी वही आर्चर वगैरह, मार्शल आर्ट, ठीक है। इस तरीके से याद रखेंगे इनको। स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर इसको नोट कर लीजिए। नेक्स्ट बढ़ते हैं यहाँ से आगे, नेक्स्ट देख लेते हैं हम, नेक्स्ट क्या पढ़ेंगे हम, बस ऐसे ही करते जाना है। और इनको मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये याद रखना है, कभी भी पूछ लेता है और पीसीएस वगैरह में पूछे जाते हैं ये, यानी स्टेट वगैरह में, ठीक है। एंड नेक्स्ट हम पढ़ लेते हैं आरण्यक, आरण्यक, ठीक है। आरण्यक क्या होते हैं? आरण्यक का ये दूसरा मीनिंग भी लिख देता हूँ मैं, यानी वन या फिर जंगल। वन, आरण्यक यानी वन या फिर जंगल, यानी वो बुक्स जिनको जंगलों में बैठकर लिखा गया है, जिनको जंगलों में बैठकर लिखा गया है ऋषि मुनि द्वारा, ठीक है। वो बुक जिनको जंगलों में बैठकर लिखा गया है ऋषि मुनि द्वारा अपने अपने स्टूडेंट्स के लिए, यानी अपने शिष्यों के लिए, जिन बुकों को जंगल में लिखा गया है ऋषि मुनि द्वारा, वो क्या होते हैं? आरण्यक, ठीक है। यानी उसको क्या कहते हैं? आरण्यक, ठीक है। इस तरीके से आप याद रखेंगे। और अब देख लेते हैं ये है क्या एक्चुअल में। ये philosophy के बारे में बात करता है, यानी भगवान, जीवन, मृत्यु, यानी गॉड, डेथ, बर्थ, इन सब के बारे में बताया गया है। और कुछ मिस्ट्रीज वगैरह भी बताई है, मिस्ट्रीजियम बुक भी है या फिर फिलोसफिजियम कह सकते हैं इसको, ठीक है। इस तरीके से बनी है। नेक्स्ट यहाँ से बढ़ के बात कर लेते हैं, हमने क्या पढ़ लिया? और ब्राह्मण ग्रंथ देख लिए, उपवेद देख लिए, आरण्यक देख लिए हमने। एंड अब हम देखेंगे उपनिषद, ठीक है। क्या देखेंगे अब? उपनिषद। अब हम देखेंगे उपनिषद। उपनिषद क्या होते हैं? उपनिषद के अंदर फिलोसफिकल यानी दार्शनिक, थॉट, आइडियोलॉजी इसके अंदर एक्सप्लेन की गई है। वैसे तो अगर मैं इसकी बात करूँ, यानी गुरु के पास बैठकर, यानी जो गुरु होते थे, जो ऋषि मुनि होते थे, इनको गुरु बोला जाता था, तो यानी गुरु के पास बैठकर सीखा गया ज्ञान क्या कहलाता है? उपनिषद कहलाता है। गुरु के पास बैठकर लिखा गया या सुना गया या लिया गया ज्ञान क्या कहलाता है? उपनिषद कहलाता है, ठीक है। एंड इसमें लिखा क्या है, है किस चीज़ के बारे में? तो बेसिकली अगर इसकी बात करें तो इसमें आत्मा, परमात्मा, यानी दुनिया में जो कुछ है वो सब मोह माया है, इन सब चीज़ों से निकलकर हम भगवान से यानी अपनी सुप्रीम सोल जो है उसमें जाकर कैसे मिल जाएं, इन सब चीज़ों के बारे में उपनिषद में जो है एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। यानी आत्मा, परमात्मा, यानी इन सब चीज़ों के बारे में इसमें एक्सप्लेन किया गया है अच्छे से, ठीक है। यानी ये भी क्या है, फिलो-, फिलोसफिज्म, ठीक है, फिलोसफिज्म बुक है ये भी, यानी दार्शनिक, यानी हम जैसे पैदा हुए और जब तक सुप्रीम सोल में नहीं मिल जाते, यानी आके परमात्मा में नहीं मिल जाते, वो बीच में का जो रास्ता है उस सब चीज़ों के बारे में यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। इस तरीके से याद रखेंगे। अगर मैं बात करूँ तो कितने, कितने उपनिषद होते हैं, तो याद रखना है उपनिषद होते हैं one hundred eight, one hundred eight Upanishad होते हैं। और यहाँ पे मैं एक उपनिषद की बात करूँगा, मुंडको उपनिषद, मुंडको या मुंडक, ठीक है, मुंडक या मुंडको उपनिषद। यहाँ पे मैं बात करूँगा मुंडको या उपनिषद, ठीक है, हिंदी इंग्लिश में ऐसे लिखा जाएगा। तो यहाँ पे क्या है ना, यहाँ पे हमारे यहाँ एक राष्ट्रीय वाक्य लिया गया है यहाँ से, यानी राष्ट्रीय वाक्य लिया गया है जिसको आपने बहुत बार सुना होगा, सत्यमेव जयते, ठीक है। सत्यमेव जयते का जो वाक्य है, ठीक है, ये जो लाइन है कहाँ से ली गई है, ये यहाँ से ली गई है मुंडको उपनिषद से, ठीक है। ये क्या है, ये हमारा राष्ट्रीय वाक्य है, ठीक है, राष्ट्रीय वाक्य, राष्ट्र वाक्य है, ठीक है, इसको याद रखना है। कितने होते हैं टोटल होते हैं, इंपॉर्टेंस में मैंने क्यों बताया आपको, ये उपनिषद इसके बारे में पूछ लेता है, ठीक है, पूछा हुआ भी है ये, तो इस तरीके से आप याद रखेंगे। यानी बात का की करता है, सबसे ज़्यादा फोकस जो इसमें दिया गया है वो दिया गया है, अ, आत्मा के ऊपर, यानी सोल के ऊपर, ठीक है, आत्मा, यानी आत्मा के ऊपर इसमें बहुत ध्यान दिया गया है। यानी हमारी जो आत्मा है वो सुप्रीम सोल में किस तरीके से जाकर के मिल जाए, ताकि हम लोगों को बार बार जन्म लेकर के जीना मरना ना पड़े, ठीक है, उसके ऊपर काफ़ी फोकस किया गया है यहाँ पे। तो नेक्स्ट देख लेते हैं अब हमारा, I hope आपको चीज़ें अच्छे तरीके से समझ में आ रही होंगी, कोई दिक्कत नहीं होगी। नेक्स्ट बात कर लेते हैं पुराण के बारे में। किसके बारे में? पुराण। पुराण, पुराण का मतलब ही आपको समझ में आ रहा होगा कि पुराना या फिर ओल्ड, ठीक है, यहीं से ही मतलब समझ में आ रहा होगा पुराना या फिर ओल्ड, ठीक है।
अब पुराण है क्या, पुराण के अंदर एक्सप्लेन क्या किया हुआ है, कितने पुराण होते हैं, तो 18 पुराण होते हैं, ठीक है। पुराण कितने हैं? 18, 18 पुराण हैं। तो पुराने में लिखा क्या गया है, इन पुराणों में राजा महाराजा उनके बारे में लिखा गया है, यानी कुछ जो हिस्टोरिकल फिनोमिनाज हैं, मतलब जो ऐतिहासिक कुछ घटनाएं हैं उनके बारे में लिखा गया है, ठीक है। और यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, यानी ऐतिहासिक घटनाएं, ऐतिहासिक घटनाएं, ठीक है, राजा महाराजा, राजा महाराजा इनके बारे में लिखा हुआ है। और यहाँ पे जैसे कि कृष्ण भगवान, कृष्ण भगवान, शिव भगवान, शिव भगवान और विष्णु और विष्णु भगवान, विष्णु भगवान, इनके बारे में पता चलता है। और विष्णु भगवान के 9 अवतार के बारे में लिखा है। और एक और अवतार के बारे में लिखा है कि जब घोर कलयुग आ जाएगा तब क्या होगा, इनका दोबारा फिर से जन्म होगा वो पाप को मिटाने के लिए, ठीक है। ऐसा कुछ लिखा हुआ है इस बुक के अंदर। कुछ राजाओं के बारे में लिखा है, वो राजा कौन से हैं, जैसे मौर्य, सातवाहना, या पढ़ोगे आगे जाके सातवाहना या फिर गुप्त, ठीक है, गुप्त वंश, गुप्ता वंश जिसको गुप्ता वंश कहते हैं, ठीक है, उन लोगों के बारे में भी यहाँ से लिखा गया है। एंड अगर मैं बात कर लेता हूँ कितने बताए मैंने इसके अंदर, 18 बताए हैं। और ये देख लिया आपने, तो इसके कुछ इंपॉर्टेंट हैं जैसे मत्स्य पुराण, मत्स्य पुराण और वायु पुराण और एक और है अग्नि पुराण। ये कुछ इंपॉर्टेंट हैं, इसमें याद रख लेना। और जो विष्णु के अवतारों के बारे में बात की गई है वो मत्स्य पुराण के अंदर की गई है, ओके, ये याद रखेंगे। यानी विष्णु के भगवान के जो अवतार के बारे में बात की गई है वो मत्स्य के अंदर की गई है, ठीक है। ये बहुत अच्छे से याद रखना है, लोगों को कभी भी पूछ सकता है एग्जामिनर, ठीक है, अच्छे से ध्यान रखना है, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इसका। और इसके अंदर जैसे आप लोगों ने सुना होगा सूर्यवंशी, यदुवंशी, सूर्यवंशी, यदुवंशी वगैरह ये सब सुना होगा आपने, तो उसका explanation भी यहाँ मिलता है। यानी कुछ लोग कहते हैं हम सूर्यवंशी हैं, यदुवंशी हैं, तो वो कहाँ से मिलता है explanation उसकी यहीं से मिलती है, सूर्यवंशी, यदुवंशी। एंड नेक्स्ट इसके अंदर कुछ और भी है, यानी जब से पृथ्वी बनी है, जब से पृथ्वी बनी है और जब तक ये वो कंपोज हुई इसमें सब कुछ लिखा गया है इसके बारे में, ठीक है। यानी जब से पृथ्वी ये अर्थ ये जब से कंपोज हुआ है इसका, तो तब से ही लेकर आ-, आज तक के बारे में इसमें लिखा गया है, ठीक है, ये चीज़ भी याद रखेंगे। अच्छा, इसमें कुछ युगों के बारे में लिखा है, कुछ युगों के बारे में लिखा है, जैसे सतयुग, सतयुग जिसको क्रेता भी बोलते हैं, क्रेता, ठीक। उसके बाद आता है त्रेता वगैरह आता है, ठीक। उसके बाद आएगा द्वापद, और उसके बाद आएगा कलयुग। अगर मैं यहाँ बात करूँ तो यहाँ श्री राम भगवान के बारे में बात की गई है, ठीक है। और यहाँ पर अगर बात करूँ तो कृष्ण भगवान, कृष्ण भगवान। और यहाँ पर अगर बात करूँ तो यहाँ पर बोला गया है कि जब पाप ज़्यादा बढ़ जाएगा यानी घोर कलयुग आ जाएगा, तब वो जो मैंने बताया मत्स्य पुराण के अंदर जिक्र किया गया है किनका, विष्णु भगवान के नेक्स्ट अवतार का, यानी टेंथ अवतार कहाँ होगा, वो कलयुग में होगा। किसका होगा, विष्णु। ओके, आई होपिंग ये चीज़ें आपको क्लियर हो पा रही होंगी। एक एक चीज़ मैं बहुत अच्छे तरीके से समझाने के लिए ट्राई कर रहा हूँ, तो I hope आप चीज़ों को समझ पा रहे होंगे अच्छे तरीके से, ठीक है। इस तरीके से कुछ इसको याद रखिएगा, यही इसका सिक्वेंस है, ठीक है। इस तरीके से याद रखना है इसको, वन टू थ्री फोर, ओके, ये याद रख लेना है आपको। ये चीज़ें नोट कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना, अच्छे तरीके से रिवाइज़ करते जाना है। इतनी देखने में थोड़ा टफ सा लगेगा बट एक्चुअल में क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं और पूछता भी है, ठीक है। अब नेक्स्ट यहाँ से बढ़ जाते हैं आगे, ये हमें इतना इंपॉर्टेंट था, यहाँ से आगे बढ़ के देखते हैं आप। बस आप तैयारी करते जाइएगा, कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप लोग छोड़ के आ जाएं एग्जाम में, और अच्छे तरीके से तैयारी करते जाएं। इवन ये सब क्वेश्चन जो, जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ये सब पूछे हुए हैं, और आप बस तैयारी करते जाइए। नोट्स ऐसे ही बनाइएगा, हिंदी इंग्लिश सभी सब दोनों एक ही जैसा चलेगा ये, ठीक है। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं हमारे नेशनल एपिक्स के बारे में, ठीक है। जो हमारे एपिक्स हैं यानी क्या हैं, जैसे रामायण, रामायण, और नेक्स्ट बात करेंगे महाभारत, ठीक है। दोनों के बारे में बात करेंगे। रामायण को किसने लिखा है, वाल्मीकि जी ने, ठीक है, वाल्मीकि इन्होंने लिखा है इसको। इसके अंदर कितने चैप्टर, कितने कांड हैं इसके अंदर, सेवन चैप्टर या फिर कांड, ओके। और इसमें जैसे बाल कांड हुआ, सुंदर कांड हुआ, ऐसे कुछ कांड हैं सेवन, जैसे बाल कांड, सुंदर कांड, और भी बहुत हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बात कर लेते हैं। इसमें बत-, इसमें जो है आपको पता ही है, स्टार्टिंग में इसके अंदर सिक्स थाउजेंड स्लोगन थे, बाद में इसमें बढ़ाकर कर दिए गए ट्वेल्व थाउजेंड, और अब अगर की बात करें तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड स्लोगन है इसके अंदर, ट्वेंटी फोर थाउजेंड स्लोगन है इसके अंदर, यानी सिक्स के टेबल से अकॉर्डिंग, ठीक है। क्या है, सिक्स थाउजेंड, फिर ट्वेल्व थाउजेंड, फिर ट्वेंटी फोर थाउजेंड, इसके अंदर क्या है, स्लोगन है, ओके। बस इसके अंदर यही था इंपॉर्टेंट, और इसको काफ़ी लॉन्ग पीरियड में लिखा गया, यानी काफ़ी लंबे समय तक इसको लिखा गया है, ठीक है। और नेक्स्ट बात कर लेते हैं महाभारत। तो महाभारत क्या है, महाभारत को लिखा है वेद व्यास द्वारा, वेद व्यास, ठीक है, वेद व्यास द्वारा लिखा गया है इसको। और इसके अंदर अगर स्लोगन की बात करें यानी कांड की बात करें तो कितने कांड हैं इसके अंदर? इसके अंदर कांड हैं टेन। की बात करें इसके अंदर कितने कांड हैं, पर्व हैं, चैप्टर हैं, तो इसके अंदर अठारह पर्व हैं, चैप्टर हैं यानी, ठीक है। और अठारह चैप्टर में से अगर मैं बात करूं सिक्स की यानी छठे पर्व की, तो छठे पर्व को ही भीष्म पर्व माना जाता है। क्या माना जाता है? भीष्म, भीष्म पर्व। यानी ये कौन सा पर्व है? भीष्म पर्व। यानी आप लोगों ने महाभारत देखी होगी तो उसमें क्या होता है ना, अर्जुन लड़ने से मना कर देता है, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे भगवान उसको क्या करते हैं, गीता का ज्ञान देते हैं, ठीक है। यानी गीता का ज्ञान कहाँ दिया गया था? सिक्स पर्व में, ठीक है। तो यहीं से लिखेंगे गीता ज्ञान, गीता का ज्ञान कहाँ मिला था? सिक्स पर्व में मिला था, ठीक है। अर्जुन को दिया था भगवान ने जब उन्होंने युद्ध में लड़ने से मना कर दिया था, ठीक है। इस तरीके से देखना है। एंड इसकी अगर बात करें तो आप लोगों ने, मैंने बताया था आपको भरत ट्राइब के बारे में, तो भरत कबीले के जो लोग थे उनके बारे में भी इसमें जिक्र किया गया है। यानी भरत कबीला जो मैंने बताया था ना वो सुदास वगैरह के बारे में, तो यानी उनको कुछ अपने संपत्ति वगैरह या फिर अपने शासन वगैरह को लेकर के उनमें आपस में कुछ झगड़ा हुआ होगा, तो उनके झगड़े के बारे में भी इसके अंदर जिक्र मिलता है, ठीक है। ये चीज़ आप, I hope ये चीज़ें आप क्लियर कर पा रहे होंगे। अब इसके अंदर देख लेते हैं कितने श्लोक थे, जय संहिता थी, महाभारत कब बनी। तो अगर मैं इसकी बात करूं तो इसके अंदर स्टार्टिंग में एट थाउजेंड एट हंड्रेड क्या थे इसके अंदर, श्लोक थे, श्लोक। फिर वो कितने हुए, ट्वेंटी फोर थाउजेंड। तब उनको बोला गया जय संहिता, जय संहिता। एंड आफ्टर अब जो प्रेजेंट की बात करूं तो वन लाख इसके अंदर, अगर मैं प्रेजेंट की बात करूं तो वन लाख, ठीक है। कितने हैं इसके अंदर प्रेजेंट? वन लाख। क्या है वन लाख इसके अंदर? महाभारत बोला गया है इसको, महाभारत। यानी पहले क्या थे, एट थाउजेंड एट हंड्रेड श्लोक थे, फिर ट्वेंटी फोर थाउजेंड हुए तो उनको जय संहिता बोला गया, जब वन लाख हुए तो उनको महाभारत बोला गया, ठीक है। ये चीज़ आप याद रखिएगा, ये चीज़ क्लियर हो गई है। बस इतना ही पढ़ना था आज, हमने पढ़ा है ग्रंथों के बारे में, और I hope आप इंटरेस्ट ले पाए होंगे इन चीज़ों के अंदर, बहुत इंटरेस्टिंग है ये सब। यानी आज हमने क्या पढ़ा है, अपने Vedic Literature पढ़े हैं, यानी वैदिक साहित्य वैदिक पढ़े हैं आज हमने, ग्रंथों के बारे में पढ़ा है। और इसको अच्छे तरीके से देख लीजिएगा आप, और अपनी प्रैक्टिस पे ज़रूर फोकस करना, यानी जो जो पढ़ते आ रहे हैं उसको ज़रूर रिवाइज़ करते जाना, वरना सब कुछ भूल जाओगे एक दिन, ठीक है। और अच्छे से देख लेना इसको, और कोई भी चीज़ समझ में नहीं आती है तो मैं आपको फिर से कह देता हूँ, कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है हमेशा, वहाँ पे कमेंट कर सकते हैं आपके, मेरे को ये चीज़ समझ नहीं आई है, मैं तभी आपको रिप्लाई कर दूंगा उसका। एंड फिर से वही कहता हूँ, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। And last, bye bye.